एक तरफ यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार प्रियंका गांधी द्वारा 1000 बसों के अनुमति मांगने के बावजूद उस पर टालमटोल कर रही है, उस पर फैसला अब तक नहीं हुआ है। दूसरी तरफ दिल्ली में आ, Delhi Congress की तरफ से 11 बसों की अनुमति दिल्ली सरकार ने प्रवासी मजदूरों को उनके अपने अपने घरों तक ले जाने के लिए दे दी थी, लेकिन जब ये पता चला कि congress पार्टी की तरफ से इन मजदूरों को उनके घरों तक भेजा जा रहा है, आनन फानन में इस अनुमति को आखिरी वक्त में कैंसिल कर दिया गया। हमारे साथ दिल्ली प्रदेश congress के अध्यक्ष anil chaudhary हैं। आखिर क्या वजह है कि आखिरी वक्त में इसको कैंसिल किया गया?
आ, वजह तो मैं नहीं जान सकता, लेकिन इतना कह सकता हूँ कि जब हमने बसेस की ग्यारह बसें थी, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, और इन पे परमिशन थी। ये तेरह तारीख से लेके पंद्रह तारीख रात तक ये वो परमिशनें हैं, एक दो तीन, और इस तरह से ये तकरीबन ग्यारह परमिशनें हैं। और ये ख़ास तौर से आजमगढ़ या अंबेडकर नगर, महोबा, ये इस तरह की बसेस हमने पूरे ऑल ओवर उत्तर प्रदेश जहाँ जहाँ के लोगों के पास हमें निवेदन आए थे उनको हम भेजने के लिए अप्लाई किया था। परमिशन हो गई, स्क्रीनिंग हो गई दो बसों की, लोग बैठे रहे बसों में, खाना लेके बैठे रहे और सबको निकलना था। लेकिन यकायक एकदम से संदेश आता है और जिस तरह से व्यवहार किया गया, ड्राइवरों के हाथ से परमिशन छीन करके फाड़ी गई और पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने की कोशिश गई, सबूतों को मिटाने की कोशिश गई। उससे जहाँ इन श्रमिकों का तो नुकसान हुआ ही हुआ, वहाँ पे इस सरकार की भी नीयत का पता चला। तो आज जैसे मोदी सरकार या योगी सरकार जिस तरह से व्यवहार कर रही है श्रमिकों के साथ, खासतौर से उत्तर प्रदेश में, प्रियंका जी ने एक हज़ार बस देने की वादा किया, फिर उन्होंने कहा कि हम अलाउ करते हैं, फिर कहा कि लखनऊ ले आइए, फिर कहा कि इसमें कमी है। उसके वैसे ही उदाहरण दिल्ली के केजरीवाल सरकार ने भी निरंतर इस तरह का व्यवहार दिल्ली के साथ किया है और ये जीता जागता उदाहरण मैं आपको दिखा रहा हूँ। हम लोग लगातार पत्र भेज रहे हैं। मैं आपको एक रिपोर्ट देना चाहता हूँ, अट्ठारह तारीख तक ये वो पत्र है जो मैंने केजरीवाल साहब को लिखे हैं, आप देख सकते हैं, आपके माध्यम से दिखाना चाह रहा हूँ। ये 18 मई का है। 18 मई तक मैं तकरीबन 89,835 यानी कि नवासी हज़ार आठ सौ पैंतीस लोगों की सूची दे चुका हूँ। बार बार हम इनसे आग्रह कर रहे हैं कि हमें या तो ट्रेन की इजाज़त दे दीजिए, हम पे करते हैं, हमसे मतलब मैंने नहीं, वर्करों ने इकट्ठा किया है, वो पे कर देगा। सोनिया जी का आदेश हुआ है, राहुल जी का हमें संदेश है। नहीं तो आप बसों की परमिशन दे दीजिए। जो एनसीआर है 200 किलोमीटर, 300 किलोमीटर, इधर हरिद्वार है, इधर इवन लखनऊ, कानपुर, यहाँ सुबह जाकर के हम छुड़वा सकते हैं, बसें आ सकती हैं। लेकिन वो परमिशन हुई, जैसे इनको पता चला तो केजरीवाल साहब ने वो कैंसिल करा दी।
तो आपको क्या लगता है, चाहे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हों या दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हों, क्या वो ये नहीं चाहते ये हजारों लाखों की संख्या में जो श्रमिक बॉर्डरों पे फंसे हुए हैं, जब आपको अनुमति दे दी गई आखिरी वक्त में क्या मतलब क्या पॉलिटिकल रूप से, राजनीतिक रूप से श्रेय congress पार्टी को ना मिले, इस वजह से ये सब कैंसिल किया गया, क्या है इसके पीछे?
देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से फिर केजरीवाल साहब से अनुरोध करूंगा, आप श्रेय ले लीजिए, हमें श्रेय नहीं चाहिए ना। प्रियंका जी ने, आज प्रियंका जी ने चिट्ठी लिखी, तारीफ की है योगी साहब की, और ये उन्होंने कहा है कि एक, एक एग्जाम्पल है भविष्य के लिए कि इस आपदा में योगी सरकार ने इजाज़त दी, हम बसें दे रहे हैं। वैसे ही केजरीवाल साहब को भी कहना चाहता हूँ, हमें कोई श्रेय नहीं चाहिए, हम काम कर रहे हैं। हम लोग पहले दिन से आप देख रहे हो, आपने आपने पचासों जगह जाकर के काम देखा है, हमारा हौसला अफजाई की है। आप भी कोरोना वॉरियर की तरफ सच्चाई दिखा रहे हो, ग्राउंड जीरो पे जाकर के। मुझे याद है शेल्टर्स में आग लग गई थी, यमुना के अंदर जाकर के आप सबसे पहले पहुंचने वाले व्यक्ति थे जिन्होंने जाके ग्राउंड जीरो पे रिपोर्टिंग की। आप भी वैसे ही काम कर रहे हो, उनकी उनकी समस्याओं को उजागर कर रहे हो, आप सरकार को आगाह कर रहे हो, सोशल सेवक जो लोग हैं उनको बता रहे हो, आप डायरेक्ट फ़ोन भी करते हो कि भैया उनकी मदद कर दीजिए, वही हम कर रहे हैं। और इस आपदा में हमने इसलिए कहा आओ मदद का हाथ बढ़ाएं, जो जिसकी मदद कर सकता है उसको करना चाहिए। और यदि सरकारें नहीं कर पा रही हैं तो सरकार की गलतियां, उनकी नाकामियां हैं। आज मैं इस, क्योंकि पांचवें चरण में जा रहे हैं, इतने दिनों के बाद ये मैं जरूर कहूँगा कि सरकार विफल रही। केजरीवाल साहब की जो तैयारियां थी वो अधूरी थी। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस वार्ता में जब मैंने सुना कि अब हमें इसके साथ जीना पड़ेगा, अब संक्रमण के साथ जीना पड़ेगा, केजरीवाल जी का यह बयान मैं समझता हूँ अपने आप में सिद्ध कर देता है कि आपकी सरकार फेलियर है और आपने लोगों को गलत जानकारियां दी। ये मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ गलत जानकारियां, इन्होंने कहा जब lockdown शुरू हुआ था, मोदी साहब देश के प्रधानमंत्री की बातों में समर्थन देते हुए जिक्र किया था कि दिल्ली तैयार है, दिल्ली के अंदर एक हज़ार मरीज यदि प्रतिदिन आएंगे तो हम उनका इलाज कर सकते हैं। मैं आपके चैनल के माध्यम से केजरीवाल साहब से पूछना चाहता हूं कि आपने इन घोषणाओं से पहले कितनी बैठकें की, ये दिल्ली की जनता जानना चाहती है। आप डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तौर पर anil chaudhary पे तो केस लगा देते हो आधार बना करके, जो मुझे आधार बनाया गया दिल्ली पुलिस में कि ये एनडी एक्ट जो बना है उसके तहत कार्रवाई की गई है, पर इस एक्ट के द्वारा लोगों को रिलीफ भी तो दीजिए, इनको आराम पहुंचाइए। आपने प्रदेश लेवल पे कुछ नहीं प्लान किया, प्रदेश के बाद जिला लेवल पे आपको करना चाहिए था, जिला के बाद आपको लोकल प्लान बनाना चाहिए था। और ये प्लान जब बनते हैं, मैं आपके चैनल के माध्यम से जो मेरे पास जानकारी है, लोगों से मुलाकात की जाती है। आरडब्ल्यूए के लोग हैं, जहाँ प्रधान है वहाँ प्रधानों से पूछा जाता है, एनजीओ के लोग हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, वहाँ का लोकल प्रशासनिक स्टाफ है, हॉस्पिटल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, कि फायर ब्रिगेड है, या और आपदा में वो लोग जो काम करते हैं उनसे पूछ के कि भाई क्या क्या चाहिए, राशन सप्लाई करना पड़ेगा, सब सब्जियां सप्लाई करनी पड़ेंगी, डॉक्टर्स की आवश्यकता पड़ी।
करनी पड़ेगी, परिवहन की व्यवस्था करनी पड़ेगी। और मैं दावे के साथ कहता हूं, एक एक उदाहरण देता हूं, जहां पे ट्रेन चला दी तो परिवहन की व्यवस्था चरमरा गई, लोग सड़कों पे नजर आए घूमते हुए, उसका तो हल बताते नहीं है, लेकिन शराब के ठेके खोल देते हो आप, टैक्स लगा देते हो, ये भी किसी से नहीं पूछा। तो बहुत सारी बातें हैं, आपके चैनल के माध्यम से ये सच जनता तक पहुंचे, मैंने सवाल खड़े किए हैं, यही मैं कहना चाहता हूं।